नमस्कार यह हमारे समय की कला समिक्षा की इंक विडम बना है कि उनके खाते में उभरते हुए युवा कलाकारों की कला पर कम बात होती है हमने इस मंच के माध्यम से इस जड़ता को खतम करने का प्रयास किया है पूर्म में भी हमने कुछ युवा कथक कलाकारों के साक्षातकार आपके सम्मक्ष प्रस्तूत किये है आज भी हमारे साथ एक उभरते हुए युवा कथक कलाकार उपस्तित है यह है आकाश देविती इंदुनी चे वो बाले अंद ग्रिश्मां चुरूनो अंद रंग नेरूनो आंद ने जारू युवा कई नेरूनो यह हमारे साथ एक उभरते है यह हमारे साथ प्रस्तूत किये वो बाले कानपूर से साइंस में ग्रेजुएशन करने के पश्चाथ आखों में एक कलाकार बनने का सपना लेकर आकाश दिल्ली आये शीराम भारती कला केंद्र में रक्षा सिंग डैविट के सानीति में इन्हों कथक की सिक्षा लेना शुरू किया उसके उपरांद कथक केंद्र में पंडित जैकिशन महराज की शागिर्दगी में इन्होंने अपना रियास शुरू किया इनके काम में परंपरा की खुश्बू और रियास के लगन की अभी व्यक्ति और उसका सौंदर बहुत है तो कुछ प्रशनों के साथ हम आकाश से बात करते हैं आकाश राद्र सबसे पहले ताम आपसे यह जानना चाहेंगे कि आपने ग्रिजूशन साइंस से किया कत्थक को चुना आपके जो गुरु है रक्षा सिंध्याविट जी और जैकिशन महराज जी तो इन लोगों के गुरुओं के अपनी ऐसे दी कोन सी सिक्षण पद्धिती है और उस सिक्षण पद्धिती को आपने किस तरीके से अपनाया और कर्थन की प्रदि आपका प्रथम प्रश्नका जोडता है कि मेरी जो सिक्षण पद्धती शुरू हुई वो जो दिल्ली का प्रतेष्टिस संस्थान बाते के लगें वहां से मैंने अपने सिक्षण पद्धती को शुरू किया वहाँ पर मेरी गुरू थी और गुरू रक्षा सिंग डेवर जी और जब मैंने कथक सीखना शुरू किया था उस समय मैं ग्रेजुएशन में था यह लगबग 2010 की बात है तो उससे पहले तक मुझे कोई भी आइडिया नहीं था कथक का नाम तो जानता था पंडित दुर्जुमारा जी का नाम जानता था लेकिन क्या फॉर्म है शास्त्री क्या है लोगमृत्य क्या है इस तरह का मुझे कोजी ग्या नहीं था सो मैं जब भारतिय कला केंव में आ ग album क्यां गया उसके बात मैंने जाना की ततकार त्थोजें थीतड होता है ठेकके के साथ में करना है सम के जब मुझे पहले प्रश्मने पूछा गया सम्ध क्या होता है कोई जानता है तो मैंने हाथ उपर किया गुरुजी ने पूछा तो मैंने बोला जब दो संख्याओं को जोड़ दिया जाता है तो सभी हसने लगे तो इस तरह से मेरा जो सिक्षन पद्धती है उसकी शुरुवात हुई और क्यूंकि यह मैं जरूर बोला च दिलाते हैं और उनको उस चीज की सिक्षा दिलाते हैं मेरे साथ ऐसा नहीं था मैंने खुझ से इस आर्ट को इस फॉर्म को चूज किया था और क्यूंकि मुझे कोई बेसिक ट्रेन बेसिक नॉलिज नहीं ती इसके बार में तो मेरे अंदर बहुत जिक्यासा थी उसको जान निकल ला जाए तो सारी चीजों को मैं काफी ज्यांस वहां पर सीखता था तो इस वाज़े से जब मैंने वहां शुरू किया तो ट्रेनिंग तो बेसिक थी क्योंकि मैंने शुरुआ थी वहां पर किया था लेकिन धीरे-धीरे जब मैंने सीखने लगा तो जो सीनियर सेस हुआ और उसके पीछे कारण यहीं था क्योंकि मेरा जो उसके प्रती रुची थी मुझे और जिक्यासर थी उसको और जानने समझने की हो थी प्लस उसके पगल में यह हमारी लाइब्रेरी थी संगी नाट अकैडमी की तो मैं फ्री टाइम में वहां जाता था जिसकी जानकरी मुझे गुरुजी से उप्रीन में जाता था घंतो घंतो में वहां पैगता था शुरू आती दौह में जहां इस्टूरेंट्स सीखने के लिए थियोरिकल चीजों से दूर भागते हैं, मैं समझना चाहते हैं, मुझे ये था कि मुझे जानना है कि इसकी हिस्टूरी क्या है कि बारें में क्या जीता तो मैं वहां जा के किताब忘ो लिए kanakलता था पड़ता था नाट शासर क्या matter है किसने क्या लिखा है इस Giroud उनकी नोट बाकॉयदा बनाता था दो इस त कथा केन में वहाँ भी गुरू जैकिशन महाराजी से मैंने सीखना शुरू किया तो मुझे कोई खास परेशानी नहीं हुई यहां के एक्मॉस्पियर को एडॉप्ट करने में क्यूंकि जो हस्तकों का चलन था जो निकासी थी हस्तकों की आंगी किरियाओं की उसमें मुझे ट भार्तियकला केंद में जो ट्रेनिंग थी वो एक स्लो प्रोसेस बोल सकते हैं वैसे तो कोई कंप्यार नहीं है बड़ फिर भी अगर किया जाए और कथा केंद में क्यूंकि यहां पर प्रोफेशनल आर्टिस्ट तयार किये जाते हैं तो स्लेबस है काफी ब्रहत्ट स्लेब होता है यहां पर तो वो उस चीज का सामना जरूर मुझे करना पड़ा जैसे कि जब मैंने अभीने मेरे स्लेबस में इंट्रीउस हुआ भार्तियकला केंद में तो मैंने पहला अभीने जो सीखा तुलसी दासी का श्री रामचंद्र कृपालो भच्वन की भजन तो जब मैं हमने उसका अंतरा किया अग से अगले दें घिरे-धिरे उसको सीखा लिकिन जब मैं कथा केंद्र में आया तो यहां का जो प्रोसेस था बहुत पास्ट था गुरुजी एक ही दिन में अगर कोई अभने सीख रहे एक ही दिन में पूरा ठुमड़ी भजन को शुरू से अंतर तक सिखा देते थे और अगले दिन जब हमें जाना है तो उसको पूरा से अपने शरीर में बिठाके बॉड में बिठाके हमें पूरा उसको प्रोफेशनली अच्छे धंग से उसको प्रिजेंट करना होता था नहीं तो शामत आती तो यह जो प्रोसेस था यह अंतर था दोनों करती नहीं आई और बलकि यह देखा गया है कि एक गुरु के शागिर्द का भी जो करने का धंग होता है मुर्त को परतने का उसमें काफी हट्रेंश होता है अलग-अलग लेकिन मुझे उस तरह की चीजों का सामना नहीं करना पड़ा तो इस तरह की पद्धती रही है और हा सब्सक्राइब करने के लिए बहुत जजबा चाहिए होता है मगर अगर आपके अंदर जोज जुनून नहीं है आप सक्षम नहीं है अंदर से आप मेंटली इमोशनली शारीरी ग्रूप से अगर स्ट्रॉंग नहीं है आप वहां पे टिक नहीं सकते मैं यह बोलूगा उसके के लिए आपको बहुत स्ट्रॉंगी रहना पड़ता है तब वहां की इस तरह की जो ट्रेनिंग होती है कथा के मिल की वह अपने में अच्छे तरह से सही रूप में समावेश्यत कर पाते हैं तो यह मेरी ट्रेनिंग का एक प्रोसीज़ा तहा आकाश जैसा कि हम सभी समझते एक घरानों के संदर्व में उसको हमेशा जाना जाता है आप बीलकनव घरानी शॉयमिप पढ़ा में इंरद्य करते हैं तो हम सभी सबी जानना चाहेंगे कि आप कथख को घरानों के दाइरे में देखना पसंद करते हैं या किस तरह घरानी के परंपरा ज्यादा पुरानी नहीं रही है सौसेर 200 साल के बीच ही रही है और हमें मुझे ऐसा लगता है कि कथख को अगर हम व्रिक्ष रूप में देखते तो घराने उसकी अलग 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 शाखाएं है और हर जिस हर साखा पर अलग अलग पर रहे के पूल खेले होगे उसके अलग अलग खुश्बू है तो उसी प्रकार से यह जो चार घराने हैं हमार करोक लेता है उसी में हम डाल डाल जाल के भना के खा तो छिच्वडि का रूप लेता है उसी ही चावल पीस के जरह हम स्टीम करके ऐकने का प्रस्तूती करण उसका जो है वो उसमें अलग-अलग विस्षटाइं बन जाते हैं तो इस तरह से मुझे लगता है कि घरानवाद है और इस घराने को अगर लेकर हम चलते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि भी इसमें किसी भी प्रकार भी कोई खुमी है कि कातर कोई ऐसा तो इस इसलिए मुझे ऐसा लगता है मैं कथक को घराने से अलग नहीं देखता हूं और इसमें कोई खराबी भी नहीं अगर आप घराने को सोच के चलते हैं मुझे तो ऐसा नहीं लगता हाँ यह जरूर है कि जो एक थौट ऐसा बन जाता है क्योंकि मैंने खुद अनुभव किया है क कि हम सिर्फ अपने घराने को महत्तो देते हैं उसको अच्छा मानते हैं और दूसरे घराने को हम नीचे दरजे का मान लेते हैं इस तरह की थौट लेके नहीं चलना चाहिए अगर यह थौट है तो अपकोस वह खदरनाग है हमें एक पॉजिटिव एक सकारात्मत नजरिये क को लेके बढ़ना चाहिए और जिस घराने को भी हम देखें सोचें जिसकी सब में अपनी खूप सोटी अपनी खूबिया है सारे घरानों में और आज के टाइम में अगर प्रेजेंट समय में देखा जाए तो दिल्ली एक ऐसा शेत्र है जिसको कथका गड़ माना जाता है औ उसी तरह से आर्टेस्क भी तयार हो रहे हैं सीख रहे हैं तो आदान प्रदान तो बहुत हो रहा है इस वज़े से सामने बहुत सारा मिक्स मैच की नजर आता है लेकिन मुझे ये लगता है कि मैं जो सोचता हूँ अपने लिए मैंने अपने गुरू से जिस प्रकार जिस घ सारी को समझते हुए बाकि जिस घराने से जो भी चीजे मुझे अच्छी लगती है मैं उनको करता हूं और मैं यही कहता हूं कि मुझे यही लगता है कि कथभ को घरानों से इतर सोचने का कोई मतलब नहीं है आप अगर सकारात्मत नजरिये से इस चीज को लेके चल रहे हैं त तो फिर इस प्रकार तो घराने की जो अपनी खुश्बू है वो नस्ट हो जाएगी आकाश एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो हम सभी कलाकारों के लिए बहुत महत्वर अपता है रियाज साबना और लगन तो बहुत है अब जैसे आपक इंदर में रहें जैसाब ने बताया कि गद्धा कलायों की अपनी एक रियास का तरीका नेकिन अब अब आप इंडि-बैंडमेंट तरीके से चोफन तरीके applied को करते होंगे इस साथ ना मेरण थे तो वो किस तरीके से आप रियाज करना पसंद करते हैं? कथक आर्टिस्स जो है उसके लिए रियाज बहुत ही important factor होता है ये इस प्रकार है जैसे एक सभी आम इंसानों के लिए सास है हम बिना सास के जीवित नहीं रह सकते वैसे ही मुझे लगता है कि अगर आप कोई भी आर्ट फॉर्म के अगर आप सादक हैं उसको अपना रहें कर रहें तो बिना रियाज के तो कुछ संभव ही नहीं है ये सभी लोग जालते हैं और रियाज को जैसे के हम जोग दो चीज़ू में देखते हैं शारीरिक और मांसिक तो शारीरीक रूप से तो रियाज होना ही ऱ죠 शारेरीक र्याज तो वह इंपयोटन ये मतलब कि partir की तरही ना झाए मेरी मानसिक conteúdo यहीं बिख और कि मानसी क्रियाज के मलें सोचना नहीं पड़ता है यह मांसी सवाथ देख लिए उसी प्रकार से इसके लिए सोच के हम करें र्याज तो मुझे नहीं लगता है कि पर आर्टिस्ट वो है तो तो कई बार ऐसा होता है कि हम सुबह उठे उठे हमारा तोड़ा टुकड़ा बना रहे हैं जरूरी नहीं है कि हम उसी तरीके से तोड़े तुकड़े को सोच रहे हम उसी में देखते हैं कि हमें यार भी नहीं रहे तो कौन सब मेट्रो स्टेशन आया और हम आगे भी निकल जाते हैं और इस चीज से सभी जो कथर कलाकार है वो इससे सहमत होंगे उन सभी किसाथ इस तरह की परिस्तेतिया बनती होंगी एक एग्जामपल मैं देना चाहूँगा पीच में मेरी आदत होगी थी कि जब भी मैं सोता था तो सोते समय मेरे दिमाग में कथक की चीजे चलती थी उसका जो नित तपक्ष है और उसकी ताल को देने के लिए मैं अपने पैर के अंगोठे से इस प्रकार ताल देता था और तो सभी मांसी रूप उस चीज में लिप्त रहते ही हैं वो सोचते ही हैं मनंचिंतन क्योंकि अगर आपके अनुर्त में मनंचिंतन नहीं है तो तो बिना रूह के जैसे शाही मृत ऐसा डांस होगा वह तो तो इस वज़ए से शाडेरिक मांसी क्रियास दोनों ही इंपोर्ट चीज हैं रही बात मैं खुद अकेले में किस प्रकास इस चीज का निर्वाहन करता हूं तो इसके लिए मैं यही कहना शाहूंगर की कई बार मेरी गुरु जी ने भी बहुत से सूत्र मुझे दिये हैं रियास के लिए जिन चीजों को मैं अपने रियास में शामिल रखता हमारी तरकार है पल्टे हैं मुववेंट्स हैं चक्कर है मुवेंट्स को भी स्लो में है ना इघुन में फिर चौगन में अटब करते ही हैं और ऐसके लावा कई वार ऐसा होते मैं बहुत से आर्टिस्ट को देखता हूं तो उनकी कुछ चीज मुझे पसंद आई अच्छी लगी मैं उसको भी अपने रियाज में एडॉप कर लेता हूं उसको भी शामिल कर लेता हूं और रियाज का मतलब सिर्फ निर्ट पक्ष नहीं है कि हमने तोड़े टुक्रे लगा लिए हमने तकार कर लिया चक्कर कर लिए दो पल्ले हैं जिस पर एक निर्ट अभिने तो मैं पूरा पूरा जोर अभिने पे भी देता हूं जितना निर्ट पे देता हूं और मैं उसको भी अपने रियाज में शामिल करने की कोशिश करता हूं उसके बारे में मलन चिंदन करता हूं और इस प्रकार मैं अभी तक अपनी सोच से जितना समझ पाया हूं इस रियाज की पर पे रंगों का सयोजन आपके भीतर एक कला मन में है अपना आप जो कॉस्ट्यूम पेहनते हैं वेश-बुशा पेहनते हैं अपने कथ्था की प्रस्तुती में वह भी बहुत डिफरेंट है तो अपनी वेश-बुशा और उसके रंगों के सयोजन के विशय में कथ्था के जो इस तरह से मैंने नहीं सोचा है वो स्वता ही स्वावावी मेरे अंदर आ जाता है मैं जब इस्टूडेंट भी था अभी इस्टूडेंट हू लेकिन जब मैं उस प्रक्टिया से गोजार रहा था करते कि इन था सीख रहा था भातिकला जे तो भी मैं जब दी कुर्टा उस समय कुछे पहनते तो जिसस आप देखने बीचन बटन होती तो मैंने फिर अईडिया लिया जो कि बैंगॉल का इक टरीका होता है यह साइड में बांते हैं गुछे को मैंने वहाँ से आइडिया लेके अपनी इसी चीज को टेलर को बोल्टे मैंने साइड में बटन्स को करा दिया था तो इस तरह से वो विचार स्वाभाविक रूप से मेरे मन में आ रहे थे लेकिन हां रंगों को लेकर मैं यह जरूर कहना चाहूंगा मेरा बच्पन से ही मैं पेंटिंग के साथ जुड़ा हुआ था और रंगों को साथ खेलता था और मुझे पागवानी बहुत अलग अलग तुरह के रंगों के फूलों को उगाना उनको मैं घंतों उनके साथ बड़ा सकता हूं तो अन ही चीजों का कुछ ना कुछ अनस है जो मेरे कॉस्टिम में भी परिलक्षित होता है मुझे लगता है कभी भी आप घोडे की तरह लगाके नहीं चल सकते हैं, हमारे जीवन में जितने भिघटक हो रहे होता है, जो भी चीजे घढ रहे हैं, हम जो भी जिस तरह के चीजें विछार कर दें, उन सभी का कही न कहीं इंटरकनेफिन होता है, और उनी चीज़ों का अंच आपकी कला पे भी पड़ता है, इसके विश्या में मैं बोलना चाहूंगो कई बार ये बोला जाता है कि प्रोपेशनल लाइफ अलग होती है, और परसनल लाइफ अलग होती है, मैं इस चीज़ से पिलकुल भी सहमत नहीं हूँ, मुझे ये लगता है कि आप जैसे इंसान होगे, आपकी जैसी सोच होगी, वो आपकी कला पे प्रभाव ढालेगी ही डालेगी, तो आप क्या सोचते हैं, आप क्या विचार करते हैं, बहुत महीन चीज़ है, बट इस पे भी ध्यान लखने कि बहुत विशेश कोशिश रहनी च आपकी कला पे भी इफेक्ट डालती है, तो मुझे ये मैं कथक का प्राचीनतम स्वरूप है, जो उसका वैदिक कालीन स्वरूप है, उससे बहुत ज़्यादा आकरशिव हूँ, इसी वजए से वो धोती बादने का जो तरीका है, या अपनी कथक को उसी से मैं रिलेट कर प उसका अकार ले लेता है, वैसे ही कला, जिस मनुष्य के अंदर जाएगी, जिस कलाकार के अंदर जाएगी, उसकी जो सोच है, उसकी जो विचार है, थौट है, वो उसी रूप में परिलक्षित होती है, तो क्यूंकि मैं उसके प्राचीनतम स्वरूप से काफी अपने को कने कॉस्ट्यूम देखते हैं, जैसे कि कथर डान्सवर्म में बहुत सारे वैरियेशन से कॉस्ट्यूम को लेके, बहुत सारी भिन्न भिन्न तरह के हैं, जाए फीमेल हो, मेल हो, आज की समय में मैं यह जरूर बोलना चाहूंगा, कि मैं बहुत से आर्टिस्ट को देखता हूँ कॉस्ट्यूम् शायद वह अपनी सोच से उसको अच्छा उनको लगताँ ऑनको अपने आपको उसका कॉस्ट्यूम कि अपश声 से अपने आपको मैं सहमत नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है यह जो क्ला है, यह हमारे शास्त्य कला है, बहुत सब्धिन हमारे तो इसके जो कॉस्ट्यूम भी है मुझे लगता है उसमें भी हमारी उस मिक्ति की हमारी भारतियता की खुश्बु जब तक नहीं दिखेगी तो मुझे में लगता है कि वह हम उसके साथ ज्याय कर पाएंगे इन ही सभी विचारों को लेकर मैं अपने कथक को कॉस्ट्यूम को बीकर देके चलता हूं अजिए कथक का साहित के साथ क्या संबंद हैं यू तो जितनी भी कलाइये उन सभी का अंतर संबंद है चैए वोचित्र कलाहो संगीत कलाहो या फिर शिल्प कलाहो कोई भी कलाहें तो उसी प्रका जब साहित्य और कथक को देखा जाता है तो मुझे कि जैसा की कथका रस्तुतिकर रहा हैं हम देखते उसमें श्लोख हम करते हैं इस तो ती वंदना करते हैं अभिने पक्षमें जो भी चीजे का जल ठुमघे चैति आधि-ढदी भजन की जे होती हैं नज्म उन सब चीजों को ये साहिति के साथ ही देखा जाता है है चाहे पराड कथाएं हो उसके बाद काली दाज और यह हमारे अस्ट शापकवी रीतिकालिन भगतिकालिन इसके साथ साथ जो हमारे समकालिन रचना है समकालिन साहित है उसको भी हम कथक में भरपूर प्रयोग करते हैं और इनके अलावा हमारे जो कथक के गुरुजन रहे हैं उन्होंने भी कथक अपना साहित रचा है जिसको कथर में काफी प्रोट साहन मिला है और आज के समय के भी जो गुरुजन है वो भी कुछ न कुछ इसमें अपनी चीजों को एड करते हैं ठुम्री है चैती है गजरी है इस तरह की चीज़े जिसमें की गुरु बिंदादीन महराजी सुंदर प्रसाद जी नारायम प्रसाद जी वी नोहिल सारे गुरुजनों है काम किया है कथर के साहित को बढ़ाया है और हम हमेशा से ही कथर के साथ कुछ इकड thi का साहित्थ होता उसका ही प्लोग करते हैं तो साहितme और कथर रिधक का तौ अंतर-संब्ध है इस से हम तिए आपके गुरु पंडित जैकिशन महराज जी विद्वान कलाकार है उनकी ऐसी कौन सी बात आपको हमेशा आकर्शित करती रही और आपका भीतर का मन हमेशा गुदगुदाता रहा कि मैं भी वो बात अपने गुरु की अपनी जीवन में अपना सको गुरु जी का ऐसा कोई भी आसपेक्ट नहीं है जिसने मुझे अकर्शित ना किया हो इसके विश्ण में कहना चाहूंगे जब मैं पहली बार उनके पास सीखने गया था और जब उन्होंने मुझे चीज़े सिखाई और मैंने उस चीज़ को समझा जाना तो ही उसी समय मुझे इस तरह का आभास हो गया था कि यहीं चीज तो है जिसके लिए मैं इतने टाइम से मैं समझना चाहरा था या जानना चाहरा था जिसके मुझे तलास दी तो गुरु जी का चाहे वो सिखाने की पर्दती हो चाहे वो टांस को जिस तरह से सोचते हैं वो अपने शागिर्दों जिस रूप में चीजों को देते हैं, वो सारी चीजों ने मुझे, चाहे वो music composition करते हैं, जितने भी उनके मैंने चीजों को देखा, मैं हर चीज से उनके अकरशित हूँ, अब मुझे हमेशा मैं सोचता है कि मैं ये चीजे जान पाऊ, मैं भी समझ पाऊ, वो जब किसी भी पता था, कोई भी performance उसका music composition वो खुदी करते हैं, जैसे कि सभी को पता है, तो कौन सा राग रहेगा, किस तरह का ताल रहेगा, और उसको बाकायदा paper पे notation करना, ये जो उनका एक aspect है, इसने मुझे बहुत ही प्रभावित किया, क्योंकि जब आप एकल तोर पे जब कभी काम करते हैं, तो आपको इतना सक्षम तो होना ही पड़ता है, कि जहां पे आपको, आप जो चीज़े अपनी कर रहे हैं, उस music को सामने वाले, आपकी जो भी संगत का रहे हैं, उनको समझाना, बताना, कई बार होता है, मोखिक तो समझा देते हैं, लेकिन उसको बाकायदा paper में कैसे notation की जाती है, उस music को, यह चीज मुझे काफी पसंदाई, और एक चीज जो गुरुजी के जो मुझे और भी काफी interesting लगती है, जो मैंने बाकी कहीं जेके missing देखी है, कि जब हम कोई भी आंगी क्रिया करते हैं, तोरा, टुकडा में कहीं भी, तो दो मुवेंट्स जो हो कि जो गैपिंग होती है, उसको वो कितनी सुंदर्ता से भरते हैं, वो कभी भी कट-कट-कट उनका style नहीं रहा है, उन्होंने जब भी सिखाया है, तो एक मुवेंट्स से दूसरे मुवेंट्स तक जाने की जरनी है, जो बीच का गैपिंग है, उसको भी मुवेंट्स के पूरा ही स्वरूप ऐसा है, इससे मैं बहुत प्रभावित हूँ, तो ये कुछ चीजे हैं जिनोंने मुझे काफी गुरुजी की प्रती आकर्शित रखाए, आकाश आपकी तो अभी एक तरीके से कला यात्रा शिरू हुई है, आपके भी जिन्दगी की शिरुआत है, लेक सपना तो एक ऐसी चीज है, जो हम नित नए सपने देखते हैं, सपने जो पूरे भी होते हैं, फिर से नए सपने देखे जाते हैं, और हम उस और क्रियानवित हो जाते हैं, तो इसी तरह से मैं अपने सपनों को देखता हूँ, और हाँ, एक सपना मैं जरूर आपके साथ जोड़ा हूं बच्चों के साथ में और चाहिए आम जब टूशन्स देते हैं सिखाते हैं तो लोगों की सोच को जान पाते हैं कि वो इसको क्या सोच पे किस तरह से अपना रहें तो मैं उस चीज से थोड़ा सा आहत जरूर हूँ और उस चीज को लेकि मेरा एक सपना यह है कि कथक घर घर तक जरूर पहुंचे घर घर तक पहुंचने का मेरा तात पर यह बिल्कुल भी नहीं है कि हर कोई इसको एज़ा प्रोफेशनल एज़ा करियर बनाए यह जरूर है हर गर में सचीन तैयंदूर कर आंट विरात कुणरी में लेकिन के बारा में आप भारतियं है और करेंश के बारे में जानते हैं कि जब कथन की बात आ जाते हैं तो लोगों को पता ही नहीं है कि ये शास्तिर निर्त है, लोक निर्त है, भारत का निर्त है, बाहर का निर्त है, कैसा निर्त है, इसमें क्या किया जाता है, इसको किस तरह से इसको जो इसकी परिकल्पना है, वो किस तरह की गई है, तो मैं बस इतना चाहता हूँ कि लोग उसस चीज़ को लेकर उनको पता हो वो इस को आग angular में भले ही आले फस्य उनको इसके बार में नौलेज होनी यह मेरा कहरा सपना और मैं चाहता हूँ इश्वक्षीक्रपाश से मैं इस ओर कारेरत हूं बी और मैं चाहता हूँ कि आगे भी मुझे उनका अश्य स्प्राफ्ट हो और मैं इसको बड़े इस्तर पे करता हूँ आज हमने एक उबनते युगा कलाकार से उसके कुछ अपनी जीवन के अलुगाउं सुने और उसकी एक सोच हमारे सामने उसने बताई और हम उसके सुख़ जीवन के लिए और एक कलात्मक जीवन के लिए उसको शुब कामनाय देते हैं आकाश बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुब कामनाय